तो क्या हाल है मेरे भाइयों का, सब बढ़िया है ना? गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले तो नीचे एक कमेंट करके मुझे ये बताओ कि क्या आप इस टाइम पे कोई नया स्मार्टफोन परचेस करने का प्लान कर रहे हो? अगर कर रहे हो तो नीचे कमेंट में ये बताना कि किस मंथ में प्लान कर रहे हो, बिकॉज ये वीडियो एक स्पेसिफिक रीज़न की वजह से मैं बना रहा हूँ। आपको पता है कि साल में एक बार दिवाली के आसपास फ्लिपकार्ट और अमेजोन पे एक ऐसी सेल आती है जिसमें बहुत अच्छा डिस्काउंट मिलता है और कई स्मार्टफोन्स पे इतना ज़्यादा डिस्काउंट मिल जाता है कि उसके बाद, मतलब दिवाली के बाद भी सेल तो हर महीने आती रहती है बट उतना डिस्काउंट नहीं मिल पाता। तो जो लोग उस सेल में फ़ोन परचेस कर लेते हैं उनका बेनिफिट हो जाता है, अदरवाइज थोड़ा आपको बाद में महंगा लेना पड़ता है। एक चीज़ ध्यान रखना, एक तो थोड़े से पैसे सेव करना स्टार्ट कर दो, बिकॉज हर बार जो सेल आती है वो अक्टूबर में आती है। मैं बात कर रहा हूँ Flipkart big billion days 2022 जो सेल आएगी और अमेजोन पे जो आती है ग्रेट इंडियन फेस्टिव सीजन वाली सेल जो होती है, सेम टाइम पे अक्टूबर में दोनों सेल आएंगी एंड इस सेल में सबसे ज़्यादा डिस्काउंट मिलता है। फॉर एग्जांपल लास्ट ईयर आपने देखा होगा आईफोन 12 सिक्सटी फोर जी बी वाला मॉडल बैंक ऑफर्स और सारे डिस्काउंट के बाद फोर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का मिल रहा था और आईफोन 12 मिनी 36 से थर्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का मिल रहा था। सेल खत्म होने के बाद पूरे साल इतना डिस्काउंट हमें इन दोनों ही फोन्स पे देखने को नहीं मिला। आईफोन 12 48 49 तक तो आया था बट 46 तक ऑब्वियसली नहीं पहुंचा था। तो ये वीडियो पूरे एंड तक देखना है, इसका पर्पस सिर्फ इतना है कि अक्टूबर में एक सेल आ रही है और अगर आप अभी कोई फ़ोन परचेस करने का प्लान कर रहे हो बट लेट से आपका फ़ोन फिलहाल ठीक ठाक काम कर रहा है, तो 2-3 महीने अगर आप रुकोगे तो किस स्मार्टफोन पे कितना डिस्काउंट आपको मिल सकता है ये मैं आपको बताने वाला हूँ। बिकॉज हर साल सेल आती है और मेरा भी कुछ ऑब्जर्वेशन होता है तो थोड़ा बहुत एक आइडिया होता है कि किस मॉडल पे कितना डिस्काउंट मिल सकता है एंड उस ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो को लाइक कर देना, 5000 लाइक्स का टारगेट दे रहा हूँ और चैनल को सब्सक्राइब करके भाई को सपोर्ट कर दिया करो। गाइस ब्रांड टू ब्रांड बात करेंगे, स्पेसिफिक प्राइस सेगमेंट पे मैं नहीं जाऊंगा, एक एक करके सभी ब्रांड्स के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं रियलमी के बारे में। Realme 9 Pro Plus कुछ टाइम पहले लॉन्च हुआ था डायमेंसिटी 920 के साथ, पच्चीस हज़ार रुपये का इसका बेस मॉडल था और जब ये लॉन्च हुआ था तो इस पर दो तीन हज़ार रुपये कैशबैक मिल रहा था। ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ का आप में से कुछ लोगों ने खरीदा होगा। उसके बाद कुछ महीने बाद एक दोबारा सेल आई जिसमें ये ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का मिल रहा था। अब मैं आपको बता देता हूँ कि जो Flipkart big billion day sale आ रही है अक्टूबर 2022 में, उसमें आप इसका प्राइस एक्सपेक्ट कर सकते हो कि बैंक ऑफर्स के बाद, डिस्काउंट के बाद 17 से 18,000 रुपीज़ में आपको ये फ़ोन मिल जाएगा और ऐसे में ये काफ़ी वैल्यू फॉर मनी फ़ोन बन जाएगा। तो अगर बजट आपका 15-16 तक भी था तो थोड़े से पैसे सेव करके आप इस फ़ोन पे जा सकते हो। गाइस अगर मैं इसी ब्रांड के नेक्स्ट फ़ोन की बात करूं तो वो मैं बात करना चाहूँगा Realme GT Neo 3। ये फ़ोन रिसेंटली लॉन्च हुआ है थर्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का। फिलहाल फ्लिपकार्ट में ही आपको ये कैशबैक के बाद थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड मिल जाता है। डायमेंसिटी 8100 चिपसेट है इसमें और हाई रिफ्रेश रेट के साथ एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है। थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का फिलहाल मिल रहा है, लेकिन Flipkart big billion days में इसका जो प्राइस ड्रॉप है वो फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड हो सकता है एंड थर्टी थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड आप इसको सेल में परचेस कर पाओगे। तो इसके लिए भी आप वेट कर सकते हो अगर कोई जल्दी नहीं है तो। इनका एक फ्लैगशिप फ़ोन है Realme GT 2 Pro जो स्नैपड्रैगन एट जेन वन के साथ आता है। एक मॉडल इसका पचपन हज़ार रुपये का है जिसमें बारह जी बी रैम है और आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज वाला पचास हज़ार रुपये का है। फिलहाल फ्लिपकार्ट में ये फोर्टी सेवन थाउजेंड समथिंग का मिल रहा है। इस फ़ोन पे आप छः से सात हज़ार रुपये तक कैशबैक अगर मैं लगा लूँ, बैंक ऑफर अप्लाई कर दूँ और जो भी डिस्काउंट होगा उसके बाद छः से सात हज़ार रुपये आप बचा सकते हो। तो फोर्टी, फोर्टी वन थाउजेंड या फोर्टी टू थाउजेंड के अराउंड आपको ये फ़ोन सेल में मिल जाएगा। तो इसके लिए भी एक बार को आप वेट कर सकते हो, बट मैं forty, forty one thousand rupees Realme के फ़ोन पे स्पेंड करना रिकमेंड नहीं करूँगा, बट आपकी चॉइस है। अगर आपको बहुत ज़्यादा ये ब्रांड पसंद है तो बिल्कुल खरीद सकते हो। गाइस अब बात करते हैं आईकू के बारे में। इनके तीन चार मॉडल हैं जो अमेजोन पे अवेलेबल हैं और आईकू नियो 6 है, iQOO 9 SE है, iQOO 9 है, iQOO 9 Pro है। iQOO 9 Pro sixty five thousand rupees का फ़ोन है, स्नैपड्रैगन एट जेन वन के साथ आता है। सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ वैसे प्राइस काफ़ी ज़्यादा है, लोग इस प्राइस सेगमेंट में सैमसंग या एप्पल लेना प्रेफर करते हैं। इस फ़ोन पे आप काफ़ी अच्छा डिस्काउंट एक्सपेक्ट कर सकते हो अमेजॉन फेस्टिव सीजन सेल में। ये आपको fifty four, fifty five thousand rupees का मिल जाएगा, तो दस ग्यारह हज़ार रुपये सेव हो जाएंगे अगर आप अक्टूबर तक वेट कर लो तो। मैं कैशबैक मतलब जो बैंक ऑफर है और जो फ्लैट डिस्काउंट होगा, कूपन डिस्काउंट देता है अमेजॉन सेल में, वो सबको मिला के बता रहा हूँ। अगर मैं नेक्स्ट फ़ोन की बात करूँ तो इससे नीचे आता है इनका iQOO 9 जो स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के साथ आता है। फोर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का फ़ोन है ये और फिलहाल इस पर कुछ चार हज़ार रुपये का कैशबैक चल रहा है, तो थर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ का आपको ये मिल जाएगा अगर अभी परचेस करना हो तो। लेकिन अगर आप अक्टूबर तक वेट कर लेते हो तो आपको सेल में ये फ़ोन थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि इसका प्राइस ड्रॉप हो जाएगा। तो ऐसे में चार पाँच हज़ार रुपये की सेविंग्स और हो जाएंगी। अगर मैं बात करूँ iQOO 9 SE की, जो मुझे आईकू ब्रांड का सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी फ़ोन लगता है और मैं काफ़ी रिकमेंड भी करता हूँ, ये थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ का फ़ोन है। तीन हज़ार रुपये कैशबैक चल रहा है तो थर्टी वन थाउजेंड रुपीज़ का पड़ जाता है। कभी कभी थर्टी थाउजेंड में भी मिल जाता है वैसे ये फ़ोन, डिस्काउंट जब थोड़ा सा ज़्यादा हो या कूपन डिस्काउंट आ जाता है कई बार। अमेज़ॉन की सेल में इस पर ज़्यादा नहीं बट दो ढाई हज़ार रुपये या मैक्स तीन हज़ार रुपये का डिस्काउंट आपको और मिल जाएगा। तो ट्वेंटी सेवन से ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज़ में आप स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट, एक बढ़िया एमोलेड डिस्प्ले और फास्ट चार्जिंग के साथ, मतलब ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी एट में ये एक कमाल की डील बन जाएगी। आईकू नियो 6 जो है इनका दूसरा फ़ोन जो रिसेंटली लॉन्च हुआ है, ये कैशबैक के बाद ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का फिलहाल आ रहा है स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी के साथ। एंड इस पे भी तीन हज़ार रुपये के आसपास प्राइस ड्रॉप आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो चौबीस हज़ार रुपये के अराउंड आपको आईकू नियो 6 भी अमेजॉन की सेल में अक्टूबर में मिल जाएगा। आईकू के यही फ़ोन्स थे जो मुझे थोड़े से ठीक लगते हैं, तो इन्हीं के बारे में मैंने बात करी। अच्छा, नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो इसी के साथ कम्पीट कर रहा है आजकल वन प्लस। तो वन प्लस नाइन आर टी काफ़ी टाइम पहले वैसे तो लॉन्च हुआ था, बट बहुत एक वेल नोन फ़ोन है और काफ़ी लोग परचेस भी करते हैं। फोर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का देखो ये फ़ोन है, तीन हज़ार रुपये का इस पर कैशबैक हमेशा चलता रहता है, तो ये चालीस हज़ार का पड़ता है। एंड अमेजोन की सेल में इस पर पाँच से छः हज़ार रुपये का डिस्काउंट आपको मिल सकता है जब अक्टूबर में सेल आएगी। तो थर्टी फोर से थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि इसका बेस मॉडल का प्राइस होगा।
और ऐसे में ये अच्छा ऑप्शन बन जाएगा एक। अगर मैं बात करूँ इनके फ्लैगशिप फ़ोन की, जो वन प्लस टेन प्रो है, जो सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का फ़ोन है, छः हज़ार रुपये का इस पर कैशबैक चल रहा है आईसीआईसीआई के कार्ड पे, तो सिक्सटी वन का पड़ता है। एंड ये फ़ोन भी आपको अमेजोन की सेल में अराउंड फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के मिल जाएगा। ये डायरेक्टली कम्पीट करेगा iQOO 9 Pro के साथ। तो वन प्लस टेन प्रो अगर आप अभी परचेस करने का प्लान कर रहे हो तो इसके लिए भी थोड़ा सा वेट करके आप अपने पैसे सेव कर सकते हो। वेल, अब आते हैं एक ऐसे ब्रांड पे, जितने भी एंड्रॉयड फ़ोन्स हैं मेरे अकॉर्डिंग ये ब्रांड सबसे अच्छा सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस प्रोवाइड करता है यूजर्स को, कंज्यूमर्स को। मैं बात करूँ सैमसंग की, आपको लग रहा होगा ज़्यादा तारीफ कर रहा हूँ, बट सच में यार इनका यूज़र इंटरफेस बहुत कमाल का और काफ़ी अच्छे से ऑप्टिमाइज्ड होता है। तो सैमसंग में दो फ़ोन्स हैं जिन पे प्राइस ड्रॉप एक्सपेक्टेड है। एक है सैमसंग एम फिफ्टी थ्री जो फिलहाल पच्चीस हज़ार रुपये के अराउंड आपको मिल जाएगा अमेजोन पे। इस पे तीन हज़ार रुपये के अराउंड प्राइस ड्रॉप आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड आपको ये फ़ोन सेल में मिल जाएगा, शायद ट्वेंटी वन में भी मिल जाए, बट ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू के अराउंड इसका प्राइस रहने वाला है। और इनका अगर मैं बात करूँ, फ्लैगशिप तो नहीं है बट काफ़ी फ्लैगशिप फीचर्स के साथ और बढ़िया कमाल के कैमरा के साथ Samsung S twenty one F E five G पचपन हज़ार रुपये के अराउंड है वैसे ऑफलाइन में। इस पे छः सात हज़ार रुपये का कैशबैक और डिस्काउंट मिल जाता है, तो फोर्टी एट फोर्टी नाइन का मिल जाता है। फ्लिपकार्ट पे फिलहाल फोर्टी सेवन थाउजेंड समथिंग का आ रहा है। इसके ऊपर आप प्राइस ड्रॉप अच्छा एक्सपेक्ट कर सकते हो, फोर्टी वन से फोर्टी टू थाउजेंड, या इवन मैं सच बताऊँ तो मुझे ऐसा लग रहा है कि फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ में भी बैंक ऑफर्स वगैरह अप्लाई करोगे और टोटल जो डिस्काउंट देगा ब्रांड फोर्टी थाउजेंड के अराउंड आपको Samsung S twenty one F E five G मिल जाएगा। और ये बन जाएगा चालीस हज़ार रुपये में best camera phone, क्योंकि इसका कैमरा बहुत कमाल का है और अब तो डिस्प्ले भी काफ़ी ब्राइट कर दिया अगर मैं S twenty F E five G से कंपेयर करूँ, और ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन बन जाएगा। तो देखते हैं, सेल आ रही है, आप दो तीन महीने वेट कर सकते हो। एक बढ़िया कैमरा फ़ोन चाहिए तो ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, इसको डेफिनेटली कंसिडर करना। अब फाइनली बात कर लेते हैं एप्पल के बारे में। जैसे कि आपने वीडियो का थंबनेल भी देखा है, तो आईफोन 12 लास्ट ईयर मैंने बताया कि फोर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का बेस मॉडल सिक्सटी फोर जी बी मिल रहा था। iPhone 13 में इस बार जो बेस मॉडल है वो आता ही एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ है, तो ये हम लोगों के लिए एक बढ़िया बात है। करंट प्राइस अगर मैं देखूँ तो सेवेंटी से सेवेंटी वन थाउजेंड रुपीज़ है, जिसपे आपको चार पाँच हज़ार रुपये का कैशबैक मिल जाता है, तो सिक्सटी सिक्स थाउजेंड का फिलहाल ही आपको पड़ता है। अब अमेजॉन फ्लिपकार्ट किस पे ऑफर आता है ये नहीं पता, बट दोनों में से किसी एक प्लेटफॉर्म पे आपको ज़्यादा डिस्काउंट देखने को मिलेगा। और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि जो बेस मॉडल है iPhone 13 का एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला, वो फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड आपको मिल जाएगा। और ऐसे में ये फ़ोन आपको एक कमाल का एक्सपीरियंस देगा। जैसे कि मैं कहता हूँ ना, हार्डवेयर अच्छा तो चिपसेट तो ये देते ही पावरफुल है, डिस्प्ले ओलेड है, और सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस में तो एप्पल को बीट करना वैसे ही काफ़ी मुश्किल है, कोई बग्स नहीं होते एज सच, काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस तीन तीन चार चार साल तक आपको मिल जाएगा। तो पचपन हज़ार रुपये में ये कमाल का, मतलब बाकी जो इस सेगमेंट के फ़ोन हैं ना उन्हें ख़त्म कर देगा। हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखना कि फ्लिपकार्ट प्लस मेंबरशिप और अमेजॉन प्राइम मेंबरशिप ले लेना, बिकॉज उनके लिए सेल एक दिन पहले स्टार्ट होती है, और अगर ज़्यादा लोग परचेस कर लेते हैं, ज़्यादा ऑर्डर्स आ जाते हैं, तो ये नेक्स्ट डे ना हज़ार दो हज़ार रुपये फ़ोन का प्राइस बढ़ा देते हैं। मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि फर्स्ट डे पे ही परचेस कर लेना, तो आपको थोड़ा बेनिफिट मिल जाएगा। तो लास्ट दो तीन सालों से सेल आ रही है और उस एक्सपीरियंस के बेसिस पे, उस ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे मैंने आपसे ये इन्फॉर्मेशन शेयर करी है।
एंड मोस्ट प्रोबेबली जो मैंने आपको बताया है उतना डिस्काउंट आपको मिल सकता है। तो ऐसे में अगर एक नया फ़ोन परचेस करने का प्लान कर रहे हो तो दिवाली आ रही है यार, दो तीन महीने की बात है, अक्टूबर तक वेट कर लो, काफ़ी अच्छे खासे पैसे सेव हो जाएंगे और एक बढ़िया डील अच्छे प्राइस पे आपको एक नया फ़ोन मिल जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ आपको भाई का कंटेंट इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। मैंने कुछ ब्रांड्स के बारे में जैसे Xiaomi हो गया, Motorola हो गया, उनकी बात इस वीडियो में नहीं करी है। अगर आपको इस वीडियो का सेकंड पार्ट देखना है तो कमेंट्स में आप येस या नो करके बता सकते हो, और सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, ज़्यादा पसंद आए तो शेयर भी कर देना। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then you guys have a great day.